हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? तो जिस तरह से आपको पता है हमारे पास ASP.NET Core 6 की लेक्चर सीरीज चल रही है। तो आज के इस लेक्चर के अंदर हम बात करने वाले हैं model validation, या फिर इसको ASP.NET Core में model बेस्ड validation भी कहा जाता है। भाई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है ASP.NET Core application के अंदर। कहाँ पे यूज़ किया जाता है? जहाँ पे हम फॉर्म्स को इम्प्लीमेंट करते हैं अपनी इस एप्लीकेशन के अंदर। भाई देखो model validation, validation से क्या मुराद है? जो कि हम अपने फॉर्म के ऊपर इम्प्लीमेंट करते हैं, मतलब जब हम अपना फॉर्म बनाते हैं, क्योंकि फॉर्म के अंदर जो भी डेटा इनपुट करता है, जो भी डेटा एंटर करता है, वो कौन करता है? आपकी वेबसाइट का यूज़र। तो अक्सर ऐसा होता है कि जो यूज़र होता है आपकी वेबसाइट का, वो आपके फॉर्म में इनवैलिड जो के एंट्रीज होती हैं उनको इनपुट करता है। तो वो जो इनवैलिड एंट्रीज होती हैं आपके फॉर्म के अंदर यूजर्स के द्वारा, ठीक है, उनको हैंडल करने के लिए हम कॉन्सेप्ट यूज करते हैं model validation. मतलब आप इसको form validation के उसमें भी समझ सकते हो। जिस तरह से form validation आपने किसी और लैंग्वेज में अगर पढ़ी होगी तो उसी तरह से यहाँ पे model validation काम करती है। लेकिन भाई देखो इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए आपको फॉर्म्स कैसे क्रिएट करते हैं टैग हेल्पर्स को यूज़ करके ये आना चाहिए। और इससे पहले प्रीवियस लेक्चर के अंदर, मतलब चैप्टर नंबर 31 के अंदर हमने model बाइंडिंग का कॉन्सेप्ट देखा था, वो भी आपको बहुत अच्छे से आना चाहिए, तभी आपको ये आज का लेक्चर समझ में आएगा। तो मैं रिकमेंड करूंगा कि पहले आप प्रीवियस लेक्चर्स देख लो, उसके बाद इस लेक्चर के ऊपर आओ। और आपने मेक श्योर करना है कि इस वीडियो को एंड तक वॉच करना है। तो भाई वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लो और इसके साथ साथ बेल का आइकन भी प्रेस कर लो, क्योंकि और भी बहुत सारी वीडियोस इस लेक्चर सीरीज के अंदर आने वाली हैं। तो ये होगा हमारा चैप्टर नंबर 32 और अब हम अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो भाई model validation क्या होती है या model बेस्ड validation क्या होती है, ठीक है, इसको सबसे पहले हम समझते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आ जाओ। ठीक है, अब यहाँ पे देखो model validation से पहले एक पॉइंट मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ। देखो क्या कह रहा है, Often the data entered by the user is not valid and cannot be saved into the database। मतलब यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि भाई देखो फॉर्म के थ्रू हम डेटा लेते हैं ना अपने यूजर से, तो अक्सर क्या होता है कि यूजर इनवैलिड डेटा एंटर कर देता है। इनवैलिड डेटा मतलब फॉर एग्जाम्पल नेम का टेक्स्ट बॉक्स है तो उसके अंदर सिर्फ स्ट्रिंग ही आएगा, टेक्स्ट ही आएगा, उसके अंदर नंबर वगैरह यूजर एंटर नहीं कर सकता। तो इस चीज़ की validation हमें इंप्लीमेंट करनी है कि भाई अगर नेम वाले टेक्स्ट बॉक्स में यूजर नंबर वाली कोई वैल्यू डाल देता है तो वहां पे एरर आना चाहिए। सेम इसी तरह हमारे पास ईमेल है, ठीक है, ईमेल वैलिड होनी चाहिए, मतलब उसके अंदर एट the rate का सिंबल होना चाहिए, ठीक है, ये वाली validation. फिर सेम इसी तरह अगर हम यूजर से पासवर्ड ले रहे हैं तो पासवर्ड हम मेक श्योर करेंगे कि भाई वो स्ट्रॉन्ग पासवर्ड डाले। स्ट्रॉन्ग पासवर्ड का क्या कॉन्सेप्ट होता है, जिसके अंदर आपके पास upper case, lower case, numbers, special characters ये सारे होते हैं, ठीक है। और सेम इसी तरह एज, फॉर एग्जांपल हम कोई रेंज स्पेसिफाई कर दें कि भाई इस रेंज के अंदर आप एज डाल सकते हो, लेकिन इस रेंज से अगर आप बाहर जाके कोई एज डालोगे तो वो भी इनवैलिड कंसिडर होगी, ठीक है। तो इस तरह की जो Validation होती हैं, पहले हम उसे सॉल्व करते हैं, उसके बाद अपना डेटा हम अपने डेटाबेस में भेजेंगे। इसका मतलब है भाई देखो ये जो model validation का कॉन्सेप्ट हमारे पास कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद हम आगे जाएंगे अपने डेटाबेस के कॉन्सेप्ट के ऊपर। फिर देखो नेक्स्ट पॉइंट, अब देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, the enter data may contain a typo और user may intentionally enter the inappropriate data. मतलब देखो यहाँ पे क्या कह रहा है कि जो यूजर डेटा एंटर करता है उसके दो केसेस हो सकते हैं। एक तो ये है कि वो टाइपो हो सकता है, टाइपो मतलब कोई टाइपिंग एरर हो गया उससे, कोई स्पेलिंग मिस्टेक हो गई या कोई भी मिस्टेक हो गई जिसकी वजह से हमारे पास एरर आ रहा है, ठीक है। या फिर दूसरी चीज ये भी हो सकती है कि अक्सर यूजर क्या करते हैं, इंटेंशनली मतलब जानबूझ के इनअप्रोप्रिएट डेटा मतलब गलत डेटा एंटर करते हैं, तो उस चीज से रोकने के लिए हम कॉन्सेप्ट यूज करते हैं model validation, ठीक है। फिर देखो third point, hence we need to validate the user input before storing it in the database. मतलब हमारी प्रोग्रामिंग का ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, चाहे आप कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यूज़ कर रहे हो, कोई भी टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहे हो, जहाँ पे आप फॉर्म्स बना रहे हो, तो आप form को वैलिडेट करते हो। तो जब आपका form वैलिडेट हो जाता है, मतलब जब आप ये मेक श्योर कर लेते हो कि form के अंदर जितनी भी एंट्रीज हुई हैं वो वैलिड हैं, उसके बाद आप उसका डेटा डेटाबेस के अंदर इंसर्ट करते हो। और इसी कॉन्सेप्ट के लिए ASP.NET Core के अंदर हम यूज करेंगे model validation, ठीक है। अच्छा भाई देखो model से मुराद यहाँ पे क्या है, model से मुराद है हमारी model क्लास। इसका मतलब ये जो model validation होगी उसके अंदर form भी होगा और उसके साथ साथ हमारी model क्लास भी होगी, ठीक है। तो भाई देखो इसका एक सिनेरियो मैं आपको डायग्राम से समझाता हूँ, ठीक है, फिर आगे जाके इसकी बाकी की थ्योरी को कवर करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाओ, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो भाई, देखो लास्ट क्लास में हमने एक कॉन्सेप्ट कवर किया था model बाइंडिंग का, जिसके अंदर हमने एक form बनाया था वहां पे, और उस form का डेटा जब हम सबमिट कर रहे थे तो उसे हम बाइंड करवा रहे थे अपनी model क्लास की प्रॉपर्टी के साथ। किस तरह से, यहाँ पे देखो लास्ट क्लास में हमारे पास एक form था, ठीक है, और form के अंदर फॉर एग्जाम्पल अगर हम कुछ फील्ड्स यहाँ पे बनाएं, ठीक है, जिस तरह से नेम के लिए एक फील्ड है, ईमेल के लिए है, एज के लिए है, तो ये जो मैंने form बनाया, ठीक है, इसके साथ साथ मैं क्या बनाऊंगा, इसके साथ साथ मैं बनाऊंगा एक model क्लास, और इसके अंदर model क्लास के अंदर मैं कुछ प्रॉपर्टीज भी बनाऊंगा। और भाई देखो प्रॉपर्टीज वही होंगी जो मैंने अपने form के अंदर फील्ड्स बनाई है, ठीक है। इसका मतलब मेरे form के अंदर तीन फील्ड्स है ना, नेम, ईमेल और एज, तो इन तीनों के लिए मैं क्या करूंगा, अपनी model क्लास में तीन प्रॉपर्टीज बनाऊंगा, ठीक है, जिस तरह नेम हो गया, ईमेल हो गया, एज हो गया। तो ये तीनों क्या है, ये हमारे पास प्रॉपर्टीज है हमारी इस model क्लास की। तो model बाइंडिंग में क्या होता है कि भाई जब भी हम अपना form सबमिट करते हैं तो ये जो हमारे टेक्स्ट बॉक्सेस हैं, इनपुट फील्ड्स हैं, इनका सारा डेटा बाइंड होता है, मैप होता है किसके साथ, हमारे model क्लास की प्रॉपर्टीज के साथ। इसका मतलब जब हम अपने form का डेटा सबमिट करते हैं तो ये जितनी भी इनपुट फील्ड्स हैं इनका डेटा कहाँ पे जाके स्टोर हो जाता है, model क्लास की इन प्रॉपर्टीज में जाके स्टोर हो जाता है। तो जब हमारे form का डेटा इन model क्लास की प्रॉपर्टीज में आके स्टोर हो जाएगा तो इन्हीं प्रॉपर्टीज के ऊपर हम कौन सा कॉन्सेप्ट अप्लाई करते हैं, model validation. मतलब जो डेटा हमारे पास form से इन प्रॉपर्टीज के अंदर आ रहा है तो इन प्रॉपर्टीज के ऊपर हम validation अप्लाई करते हैं और चेक करते हैं कि भाई इसके अंदर जो डेटा आया है वो वैलिड है या नहीं है।
अगर वो वैलिड है तो वो डेटा हम आगे पास कर देते हैं फॉर एग्जांपल डेटाबेस के अंदर, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट था हमारे पास model बाइंडिंग का। और model बाइंडिंग का एक्चुअल कॉन्सेप्ट मैंने आपको क्या बताया था कि भाई जब भी आप अपना form सबमिट करते हो तो आपके पास एक एचटीटीपी रिक्वेस्ट जनरेट होती है और वो एचटीटीपी रिक्वेस्ट आपके कंट्रोलर के किसी एक्शन मेथड के पास जाती है, ठीक है। तो अब इसी डायग्राम को मैं मजीद एक्सप्लेन करता हूं, ठीक है, जो कि model बाइंडिंग की हमारे पास डेफिनेशन थी। उसके अंदर क्या हो रहा था, यहाँ पे देखो, जिस तरह मेरे पास एक form है जिसके अंदर नेम है, ईमेल है, एज है, तो मैं कह रहा हूं कि भाई जब भी मैं अपना ये form सबमिट करूंगा तो ये जो form है ये कहां पे पोस्ट होगा, ये हमारे कंट्रोलर के एक एक्शन मेथड में पोस्ट होगा। और इस एक्शन मेथड के अंदर मैं एक पैरामीटर बनाऊंगा जो कि किस टाइप का होगा, model क्लास टाइप का होगा। और model क्लास कौन सी हमने बनाई थी लास्ट क्लास में, एम्प्लॉय, ठीक है। तो ये जो एक्शन मेथड है इसके अंदर मैं एक पैरामीटर बनाऊंगा जो कि हम पेरेंथीसिस के अंदर बनाते हैं, और उस पैरामीटर का नाम मैं क्या रखूंगा, ईएमपी। और वो ये जो ईएमपी है वो किस टाइप का होगा, एम्प्लॉय टाइप का होगा। मतलब ये जो हमारे पास form की ये जो तीन वैल्यूज हैं, तीन इनपुट वैल्यूज हैं, जब मैं अपना form सबमिट करूंगा तो इन तीनों का डेटा कहां पे जाके स्टोर होगा, हमारे इस पैरामीटर के अंदर। और वो पैरामीटर जिसका नाम क्या है, ईएमपी, और ये पैरामीटर किस टाइप का है, एम्प्लॉय डेटा टाइप का है, जिसको हम कॉम्प्लेक्स टाइप भी कह सकते हैं। भाई देखो ये जो हमारे पास ईएमपी ऑब्जेक्ट है ये किस क्लास का है, एम्प्लॉय क्लास का है। और एम्प्लॉय क्लास के अंदर मैंने प्रॉपर्टीज बनाई हुई है, जिस तरह से मैंने आपको बताया कौन कौन सी प्रॉपर्टीज, नेम, ईमेल और एज। इसका मतलब ये जो हमारे पास तीनों इनपुट फील्ड्स हैं इनका डेटा इस ऑब्जेक्ट के अंदर जो प्रॉपर्टीज होंगी उसके अंदर जाके स्टोर होगा, ठीक है। तो इसी चीज को अगर मैं मजीद एक्सप्लेन करूं तो यहाँ पे देखो, जिस तरह मैंने क्या बताया, देखो ये हमारा form है, इसके अंदर तीन हमारे पास इनपुट फील्ड्स हैं और इन तीनों का डेटा कहाँ पे जाके मैप होगा, कहाँ पे जाके स्टोर होगा, हमारा ये जो ऑब्जेक्ट है एम्प्लॉय ईएमपी। और मैंने क्या बताया, ये जो हमारे पास एम्प्लॉय क्लास का ऑब्जेक्ट है, पैरामीटर है, इसके अंदर प्रॉपर्टीज के अंदर जाके डेटा स्टोर होगा। किस तरह से, यहाँ पे देखो, जिस तरह हमारे पास ये नेम का टेक्स्ट बॉक्स है, तो जब ये एक्शन मेथड के पैरामीटर के पास जाएगा तो हमारे पास कुछ इस तरह से स्टोर होगा। मतलब ईएमपी क्या है, हमारा ये पैरामीटर है, ये ऑब्जेक्ट है, और इसके अंदर जो प्रॉपर्टी थी कौन सी, नेम वाली, तो ये जो नेम का टेक्स्ट बॉक्स का डेटा है वो इस प्रॉपर्टी के अंदर जाके स्टोर होगा, मैप हो जाएगा। फिर सेम इसी तरह ईमेल है, ईमेल वाला जो टेक्स्ट बॉक्स है उसका डेटा ईएमपी डॉट ईमेल के अंदर जाके मैप हो जाएगा, स्टोर हो जाएगा। फिर सेम इसी तरह एज, ठीक है। इसका मतलब इंटरनली क्या हो रहा होता है कि जो हमारे form का टेक्स्ट बॉक्सेस है, डेटा है, वो हमारे ये जो एम्प्लॉय क्लास है उसका ऑब्जेक्ट होता है उसकी प्रॉपर्टीज के अंदर जाके स्टोर हो रहा होता है। यही वजह है कि मैंने आपको बताया था कि जो model क्लास की प्रॉपर्टीज है ना, इन्हीं के ऊपर हम क्या अप्लाई करते हैं, अपनी model validation अप्लाई करते हैं। और वो model validation कैसे अप्लाई करते हैं, एट्रीब्यूट्स की मदद से। अभी ये मैं आपको आगे जाके बताता हूँ, ठीक है। तो ये था इसका डायग्रामेटिकली एक सिनेरियो मैंने आपको समझाया ताकि आपको और अच्छे समझ में आ सके, ठीक है। फिर यहाँ पे आ जाओ, इसकी कुछ थ्योरी है। तो यहाँ पे देखो model validation, तो देखो क्या कह रहा है, The Dot net core gives us model validator. जिस तरह model बाइंडिंग के लिए model बाइंडर था ना, उसी तरह model validation के लिए हमारे पास ASP.NET Core ने हमें model वैलिडेटर दिया है, which uses the validation attributes to validate the model, which makes our task easier. मतलब देखो यहाँ पे क्या कह रहा है कि model वैलिडेटर हमारे पास जो validation अप्लाई करता है उसके लिए हमारे पास बहुत सारे एट्रीब्यूट्स मौजूद हैं जो कि हम अपनी model क्लास की प्रॉपर्टीज के ऊपर अप्लाई करते हैं। जिस तरह अगर मैं चाह रहा हूं कि मेरा जो टेक्स्ट बॉक्स है उसको एम्प्टी नहीं होना चाहिए तो उसके लिए मैं रिक्वायर्ड का एट्रीब्यूट यूज करूंगा, ठीक है। अगर मुझे वहां पे कोई लिमिट लगानी है कि भाई हमारी स्ट्रिंग है उसकी लेंथ इतनी होनी चाहिए तो उसके लिए भी एट्रीब्यूट है, ठीक है। तो मतलब बहुत सारे हमारे पास एट्रीब्यूट हैं जो कि हम model क्लास की प्रॉपर्टीज के ऊपर लगाते हैं, जिससे validation का जो टास्क है वो हमारे लिए आसान हो जाता है। फिर देखो next point, we also take a look at model state and how to use it. Finally we look at the list of validation attributes. मतलब देखो भाई यहाँ पे क्या रहा है, model validation के साथ ना हमारे पास एक और कॉन्सेप्ट आता है model स्टेट का, उसको भी हम देखेंगे इसी लेक्चर सीरीज के अंदर कि model स्टेट का क्या कॉन्सेप्ट होता है। और याद रखना ये model स्टेट का कॉन्सेप्ट model validation के अंदर ही यूज किया जाता है, ठीक है। और फिर उसके बाद हमारे पास बहुत सारे, मतलब एक लिस्ट है validation एट्रीब्यूट्स की, जिस तरह मैंने बताया रिक्वायर्ड है, जिस तरह हमारे पास स्ट्रिंग लेंथ है, जिस तरह हमारे पास यूआरएल नंबर वगैरह को चेक करने के लिए एट्रीब्यूट्स है, मतलब बहुत सारे एट्रीब्यूट्स हैं। फिर देखो नेक्स्ट पॉइंट, आगे आ जाओ। अब यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, the form data is posted to controller action is automatically map to the action parameter by the model binder. मतलब देखो यहाँ पे होता क्या है कि जब भी हम अपने form का डेटा पोस्ट करते हैं, सबमिट करते हैं, तो वो कहाँ जाता है, वो हमारे कंट्रोलर के किसी एक्शन मेथड के पास जाता है, ठीक है। तो जो भी हमारे form का डेटा होता है वो जिस एक्शन मेथड के पास जाता है उसके पैरामीटर के साथ ऑटोमेटिकली मैप हो जाता है। ऑटोमेटिकली मैप कैसे हो जाता है, क्योंकि हमारे पास एक कॉन्सेप्ट होता है model बाइंडिंग का, जिसके अंदर model बाइंडर काम कर रहा होता है, वो इस चीज की मैपिंग करवाता है। किस चीज की, हमारे form का जो डेटा होता है उसको हमारे एक्शन मेथड के पैरामीटर के साथ मैप करवाता है, कनेक्ट करवाता है। और देखो यहाँ पे यही कह रहा है, we already looked at how model binding works in ASP.NET Core। मतलब प्रीवियस लेक्चर के अंदर हमारे पार्ट नंबर 31 के अंदर हम देख चुके हैं कि model बाइंडिंग किस तरह से काम करती है। तो अगर आपने वो वाला लेक्चर नहीं देखा तो लाजमी देख लो, उसके बाद ये वाला लेक्चर आपको अच्छे से समझ में आएगा। फिर देखो second point, model needs to be validated for the correctness. मतलब देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, मैंने क्या बताया था, form का डेटा सारा कहाँ पे जाके स्टोर होता है, model क्लास की प्रॉपर्टीज में जाके स्टोर होता है। इसका मतलब model के अंदर स्टोर होता है। तो model के अंदर जब हमारा डेटा चला जाता है तो वहां पे हम बेसिकली validation को अप्लाई करते हैं और चेक करते हैं कि जो डेटा इनकी प्रॉपर्टीज में स्टोर हुआ है क्या वो करेक्ट है या नहीं है, ठीक है। फिर नेक्स्ट पॉइंट देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, These validations can be done at the client side before sending data to the server or at the server side when the data is received from the client. मतलब देखो यहाँ पे कह रहा है कि ये जो validations हम यहाँ पे implement करेंगे ना, ये क्लाइंट साइड भी हो सकती हैं या सर्वर साइड भी हो सकती हैं, मतलब दोनों चीजों का कॉम्बिनेशन यूज करके हम यहाँ पे model बेस्ड वैलिडेशंस को अचीव करते हैं। क्लाइंट साइड मतलब जब भी हमारा डेटा सर्वर पे सेंड होता है उससे पहले पहले अगर हमें क्लाइंट साइड पे validation अप्लाई करनी है तो वो भी हमारे पास इसके अंदर मिल जाती है। और कुछ ऐसी validation होती है जो हमारा form सबमिट करने के बाद जब हमारा form का डेटा सर्वर पे चला जाता है तो वहां पे अगर हमें कोई सर्वर साइड validation परफॉर्म करनी है तो वो चीजें भी इसके अंदर इंक्लूडेड हैं। ठीक है, तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। फिर आगे आ जाओ, नेक्स्ट पॉइंट। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या कह रहा है, एक्सप्लिसिटली वैलिडेटिंग अ model. मतलब यहाँ पे कह रहा है कि आपका जो model है ना, आप उसे मैनुअली भी वैलिडेट कर सकते हो। भाई देखो, ये जो हम कॉन्सेप्ट यूज कर रहे हैं ना model validation एट्रीब्यूट्स का, ये हमारा काम आसान करके दे देगा। मतलब जिस तरह मैंने बताया कि अगर हम अपने टेक्स्ट बॉक्स को एम्प्टी नहीं छोड़ सकते तो उसके लिए रिक्वायर्ड का एट्रीब्यूट है, वो हमारा सारा काम हमें करके दे देगा। लेकिन यहाँ पे कहा जा रहा है कि भाई आप एक्सप्लिसिटली मतलब खुद से भी कोडिंग करके अपने model को वैलिडेट कर सकते हो। किस तरह से वैलिडेट कर सकते हो, यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, Once you receive the model in the controller, you can validate the model programmatically as shown below. मतलब यहाँ पे कह रहा है कि भाई अगर आप model validation attributes use नहीं करना चाह रहे, आप मैनुअली काम करना चाह रहे हो, तो उस केस में आप क्या कर सकते हो, एक्सप्लिसिटली वैलिडेट कर सकते हो अपने model को। इसका मतलब भाई देखो, जब form का डेटा आप सबमिट करोगे तो वो डेटा हमारे एक्शन मेथड के पैरामीटर में जाके स्टोर होगा, और वो पैरामीटर किस टाइप का होगा, model क्लास टाइप का होगा। तो उसके अंदर जो भी प्रॉपर्टीज हैं, उसके अंदर जो भी डेटा स्टोर हुआ है, आप उसके ऊपर एक्सप्लिसिटली मतलब मैनुअली प्रोग्रामिंग के थ्रू क्या कर सकते हो, उसके ऊपर validation अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, उसकी एक एग्जांपल मेरे पास है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो model डॉट नेम, मतलब हमारी model क्लास है, उसके अंदर एक प्रॉपर्टी है जिसका नाम है नेम, जिसके अंदर नेम वाले टेक्स्ट बॉक्स का डेटा यहाँ पे स्टोर हो रहा है। तो अब देखो मैं इसको चेक कर रहा हूँ, चेक कैसे कर रहा हूँ, हमारे पास यहाँ पे देखो स्ट्रिंग का एक फंक्शन है जिसका क्या नाम है, इज नल और एम्प्टी। मतलब मैं चेक कर रहा हूँ कि क्या ये नल और एम्प्टी है। तो अगर ये कंडीशन हमारे पास ट्रू हो जाती है तो ये इफ की बॉडी एग्जीक्यूट हो जाएगी और इसके अंदर मैं कोई भी एरर मैसेज यहाँ पे पास कर सकता हूँ, डिस्प्ले करवा सकता हूँ। ठीक है, या फिर व्यू डेटा के अंदर मैं डेटा पास करके अपने व्यू में डिस्प्ले करवा सकता हूँ कि भाई ये वाला एरर आ रहा है। ठीक है, लेकिन अगर हमारे पास ये जो model क्लास की जो नेम प्रॉपर्टी अगर ये एम्प्टी नहीं है, अगर इसके अंदर कोई वैल्यू फिल्ड अप है, तो हमारे पास ये इफ का ये जो कोड है ये एग्जीक्यूट नहीं होगा। लेकिन भाई देखो इसमें मसला क्या है कि हमारे पास तो बहुत सारे टेक्स्ट बॉक्सेस है ना, मतलब बहुत सारी प्रॉपर्टीज होंगी, तो हर प्रॉपर्टी के लिए मुझे इस तरह से if else का कोड लिखना पड़ेगा जो कि एक दर्द सर बन जाएगा अगर मैं ये वाला कॉन्सेप्ट यूज करता हूं। तो इसी से बचने के लिए हमारे पास कॉन्सेप्ट यूज होता है model validation एट्रीब्यूट्स का। एट्रीब्यूट्स के बारे में तो आपको पता होगा, जिस तरह से हम अपने एक्शन मेथड के ऊपर एच टी टी पी पोस्ट का एट्रीब्यूट लगाते हैं, सेम उसी तरह हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा था एट्रीब्यूट राउटिंग का, जिसके अंदर हम राउट एट्रीब्यूट को लगाते थे अपने मेथड्स के ऊपर, एक्शन मेथड्स के ऊपर।
उसी तरह से model validation एट्रीब्यूट्स का कॉन्सेप्ट है जो कि हम अपनी model क्लास की प्रॉपर्टीज के ऊपर लगाएंगे, ठीक है। फिर आगे आ जाओ, अब यहाँ पे देखो how model validation works, ठीक है। यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, We learned how model binding works in ASP.NET Core applications. When the HTTP request arrives, model binder is invoked before passing the controller to controller action method. मतलब देखो यहाँ पे वही model बाइंडिंग के बारे में बता रहा है कि वहां पे क्या होता था कि जो हमारी HTTP request होती थी, जब हमारी HTTP request arrive होती थी, मतलब जब रिसीव होती थी, तब model बाइंडर एग्जीक्यूट होता था, इन्वोक होता था। मतलब हमारी रिक्वेस्ट कंट्रोलर के किसी एक्शन मेथड में जाने से पहले model बाइंडर हमारे पास एग्जीक्यूट होता था, इन्वोक होता था, और वो क्या करता था, वो मैप करवाता था हमारे किसी एक्शन मेथड के पैरामीटर के साथ। फिर देखो नेक्स्ट पॉइंट, देखो the model binder not only binds the value to the action parameter but also validates them by using the model validator. अब देखो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट, मतलब देखो यहाँ पे कह रहा है model बाइंडिंग के अंदर वो जो model बाइंडर का कॉन्सेप्ट था वो सिर्फ हमारी वैल्यूज को बाइंड नहीं करवाता था एक्शन पैरामीटर के साथ, बल्कि उसके अलावा वो model वैलिडेटर को भी यूज करता था। मतलब model बाइंडर क्या करता है, एक model वैलिडेटर को यूज करता है जिसके थ्रू वो क्या करता है, बाइंडिंग के साथ साथ validation भी परफॉर्म करता है। कहां पे परफॉर्म करता है, हमारी model क्लास की प्रॉपर्टीज के अंदर validation परफॉर्म करता है। तो ये भी एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। फिर देखो आगे आ जाओ, अब यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, the model validator runs after the model binding and runs a series of validations on each property of the model based on the attributes that you set on the model property. मतलब देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, model वैलिडेटर कब एग्जीक्यूट होता है, runs after the model binding. मतलब जब model बाइंडिंग हमारे पास एग्जीक्यूट हो जाती है उसके बाद हमारा ये model वैलिडेटर एग्जीक्यूट होता है, और ये क्या करता है, कुछ सीरीज ऑफ वैलिडेशंस परफॉर्म करता है हमारी एक सिंगल प्रॉपर्टी के ऊपर। इसका मतलब भाई देखो हमारी एक सिंगल प्रॉपर्टी है ना, जिस तरह से नेम है उसके ऊपर मैं सिंगल एट्रीब्यूट भी लगा सकता हूं, मतलब सिंगल validation एट्रीब्यूट भी लगा सकता हूं, या मल्टीपल validation एट्रीब्यूट भी मैं उसके ऊपर लगा सकता हूं। जिस तरह से ईमेल की प्रॉपर्टी है उसके ऊपर फॉर एग्जांपल मैं रिक्वायर्ड का एट्रीब्यूट भी लगा सकता हूं, मैं उसके ऊपर ईमेल का एट्रीब्यूट भी लगा सकता हूं, मैं उसके ऊपर स्ट्रिंग लेंथ का एट्रीब्यूट भी लगा सकता हूं। मतलब हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि एक प्रॉपर्टी के ऊपर आप मल्टीपल validation एट्रीब्यूट लगा सकते हो, मतलब मल्टीपल validation रूल्स अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो यही चीज इस पॉइंट के अंदर बता रहा है। फिर देखो next point, these attributes are called validation attributes and contain the code which is used by the model validator to validate the model. मतलब हमारे पास model वैलिडेटर के अंदर बहुत सारे validation एट्रीब्यूट्स होते हैं और उसके अंदर कुछ कोड मौजूद होता है जो कि ये काम करता है कि कौन सी validation आपने अप्लाई करनी है अपनी प्रॉपर्टी के ऊपर, ठीक है। जिस तरह यहाँ पे देखो, मैं आपको एक सिनेरियो से समझाता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखो मेरे पास यहाँ पे एक model क्लास है और जिसके अंदर मैंने क्या बताया कि मेरे पास तीन यहाँ पे प्रॉपर्टीज हैं इस model क्लास के अंदर। तो फॉर एग्जांपल अगर मुझे validation एट्रीब्यूट्स लगाने हैं तो मैं कहाँ पे लगाऊंगा, मैं लगाऊंगा इनके टॉप पे। जिस तरह से हम एच पोस्ट लगाते थे, जिस तरह से हम राउट एट्रीब्यूट लगाते थे अपने एक्शन मेथड्स के ऊपर, तो उसी तरह वो जो एट्रीब्यूट्स हैं वो हम अपनी model क्लास के अंदर अपनी प्रॉपर्टीज के ऊपर डिफाइन करेंगे। ये जब मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। जिस तरह मैंने बताया मुझे नेम के ऊपर रिक्वायर्ड लगाना है तो रिक्वायर्ड का एक एट्रीब्यूट आता है, वो मैं अपनी नेम प्रॉपर्टी के टॉप पे लगाऊंगा। सेम इसी तरह ईमेल के लिए हमारे पास एक एट्रीब्यूट आता है, वो मैं ईमेल वाली प्रॉपर्टी के ऊपर लगाऊंगा, ठीक है, इस तरह से, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट है। अच्छा, फिर आगे आ जाओ, यहाँ पे हमारे पास ना एक फिगर, एक डायग्राम है कि भाई ये जो हमारे पास model validation है ये परफॉर्म किस तरह से होती है, मतलब इसका फ्लो क्या होता है, इसका फ्लो चार्ट यहाँ पे दिखाया हुआ है। मतलब यहाँ पे देखो क्या कह रहा है कि जब हम अपना form सबमिट करते हैं तो हमारे पास यहाँ पे एच टी टी पी रिक्वेस्ट एक जनरेट होती है। तो सबसे पहले वो रिक्वेस्ट जाती है राउटिंग इंजन के पास। राउटिंग इंजन मतलब उसका राउट चेक किया जाता है कि भाई ये जो form पोस्ट हो रहा है और जिस कंट्रोलर के एक्शन मेथड के पास जा रहा है क्या वो एग्जिस्ट करता है। अगर वो एग्जिस्ट करता है तो उसके बाद हमारे पास model बाइंडिंग एग्जीक्यूट होता है। मतलब model बाइंडिंग क्या करता है कि भाई जो भी हमारी एच टी टी पी रिक्वेस्ट आ रही है उसको बाइंड करवाता है, मैप करवाता है हमारे एक्शन मेथड के पैरामीटर के साथ, ठीक है। तो जब model बाइंडिंग एग्जीक्यूट हो जाती है उसके बाद हमारे पास model validation एग्जीक्यूट होता है, ठीक है। और model validation के अंदर हमारे पास क्या हो रहा होता है, हमारा model वैलिडेट हो रहा होता है, मतलब model प्रॉपर्टीज वैलिडेट हो रही होती हैं। और इसके साथ साथ मैंने आपको बताया था कि एक model स्टेट का कॉन्सेप्ट भी होता है जो कि model validation के साथ हम यूज करते हैं। ये भी मैं प्रैक्टिकली आपको करके दिखाऊंगा। उसके बाद हमारे पास एक्शन मेथड कॉल होता है, एग्जीक्यूट होता है, जो हमारे कंट्रोलर के अंदर होता है, ठीक है। तो ये एक फ्लो होता है जो कि फॉलो हो रहा होता है आपकी model validation के अंदर, ठीक है। यहाँ पे डिस्क्रिप्शन भी लिखी हुई है, आप इसको पढ़ लोगे तो आपको और अच्छे समझ में आ जाएगा, ठीक है। फिर आगे आ जाओ, अब यहाँ पे देखो बिल्ट इन एट्रीब्यूट्स, मतलब हमारे पास model validation के अंदर जितने भी बिल्ट इन एट्रीब्यूट्स हैं जो कि हम अपनी validation के पर्पस के लिए यूज करेंगे वो कौन कौन से हैं। यहाँ पे देखो जिस तरह रिक्वायर्ड है, ठीक है, सेम इसी तरह स्ट्रिंग लेंथ आता है, ठीक है, ईमेल एड्रेस आता है, फिर हमारे पास रेंज आता है, फिर हमारे पास रेगुलर एक्सप्रेशन जिसके अंदर हम वो रेगुलर एक्सप्रेशन का पैटर्न डाल के validation परफॉर्म करते हैं, फिर कंपेयर आता है, फिर हमारे पास फोन आता है, फिर यूआरएल आता है। इसी तरह से बहुत सारे हमारे पास बिल्ट इन एट्रीब्यूट्स होते हैं और ये हम कहाँ पे अप्लाई करते हैं, अपने model क्लास की जो प्रॉपर्टीज हैं उनके ऊपर अप्लाई करते हैं। मतलब बहुत सारे हैं लेकिन अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन हम इन एट्रीब्यूट्स को यूज करते हैं अपने form के ऊपर। जिस तरह भाई देखो लॉगिन है ना, लॉगिन के अंदर सिर्फ यूजर नेम और पासवर्ड है, तो वहां पे मैं सारे तो यूज नहीं कर सकता ना, वहां पे लिमिटेड यूज होंगे। तो सेम इसी तरह अलग-अलग फॉर्म्स के अंदर अलग-अलग एट्रीब्यूट्स को यूज किया जाता है। और भाई देखो एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट, और वो इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है यहाँ पे देखो, all these validation attributes are located in system dot component model dot data annotations. भाई देखो ये जो आपको एट्रीब्यूट्स नजर आ रहे हैं ना, इनको डेटा एनोटेशंस भी कहा जाता है। और ये जितनी भी डेटा एनोटेशंस हैं, ये जितने भी एट्रीब्यूट्स हैं, ये इस नेम स्पेस के अंदर मौजूद हैं जो कि मैंने येलो कलर से हाईलाइट किया हुआ है। नेम स्पेस का नाम क्या है, system dot component model dot data annotation. इसका मतलब जब आप अपनी model क्लास की प्रॉपर्टीज के ऊपर ये एट्रीब्यूट्स अप्लाई करोगे तो उससे पहले आपको ये वाला नेम स्पेस अपनी model क्लास के अंदर लाजमी इंपोर्ट करना है, अदरवाइज आप इन validation एट्रीब्यूट्स को यूज नहीं कर सकते। ठीक है, तो ये एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट था। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा ये लेक्चर हो गया है वाइंड अप। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करके जाना और इसके साथ साथ बेल का आइकन भी प्रेस करना, क्योंकि और भी बहुत सारी वीडियोस इस लेक्चर सीरीज़ के अंदर आने वाली हैं। तो इस लेक्चर के हवाले से कोई भी कंफ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में मुझसे ज़रूर पूछ लेना। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए देखते रहिए मेरा चैनल Programentor।